अस्ताम लेकूम मेरे स्पेशल से वियर्स के लिए मैं बना रही हूँ आज चीजी स्टफ चिकन तो रेसिपी अची लगे तो लाइक कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा तो एक मैंने चैस पीस ले लिया है उसको सेंटर से कट करके इस तरह से आपने डीप पॉकेट्स बना लेनी है किसी भी नाइव से इस तरह से आपने कट करना है 2 पाइसाय लेते हैं साल्ट आपने लेना है स्प्रिंकल करना है यह पोकेट भी रब विशाया ल। झाहनल ऱ्चाइगे बालता हमेशे चाहिए के मताब लिए गानग दुनान दॉक इए हमुए다고 पालता है अब मैं इसमें चीज एड़ कर रही हूं मौजरेला चीज लिए मैंने और ये भी इसकी भी स्टफिंग कर लिए मैंने सारे पीसिस में next step है मैदा लिया है मैंने इसकी कोटिंग करेंगे ये हमारी first कोटिंग है चिकन के उपर लगाते वे आपने प्रेस जरूर करना है next है egg की कोटिंग second कोटिंग है ये एग में अच्छी तरह से आपने डिप करना है दुबारा से हम all-purpose flour मैदे की कोटिंग करेंगे ताकि अच्छी तरह से चीज अंदर से पैक हो जाए और out नहीं हो एक की कोटिंग fourth कोटिंग दुबारा से और last कोटिंग जाएगी bread gum की कोटिंग अच्छी तरह से आपने इसको कोट करके प्रेस जरूर करना है ताकि जो opening है वो अच्छी तरह से close और pack हो जाए oil preheated होना चाहिए high flame पे और बाद में आपने low flame पे इसको cook करना है seven to eight minutes के लिए one side से मैंने cook कर लिया है और आप sides को change करेंगे और seven to eight minutes के लिए आपने दूसरी side से भी low flame पे cook करना है आपने dish out कर लेते हैं इसको kitchen towels पे और बहुत special recipe ready है इसको आपने serve करना है pineapple sauce के साथ उसकी link भी मैं description में share कर दूँगी और उपर card में भी दे दूँगी pineapple sauce के साथ यह बहुत ही मज़े की लगती है cheesy chicken ready है हमारा तो मिलते हैं next recipe के साथ अल्ला हाफिज